हेलो एवरिवन, वेलकम बैक तो यूरोन यूटूब चनल अग्री ब्रेट्स एंड दिस इच प्रभाद, तो किज आज की वोडियों आईसर 22 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाल जिसमें हम बात करने वाले हैं, आईसर 22 के लिए आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है, ज कौन सी मेन टॉपिक से जिसको आपको रीड करना चाहिए, और कहां से क्वेश्चन आते हैं, सारी इंपॉर्टेंट चेज़े इस वोडियों में कवर की गई हैं, वीडियों को पुरा देखेगा और जो भी आपकी प्रॉब्लम्स आ रही हो, प्रॉब्लम्स को इन वीडियो और अधर एगरिकल्चिल एंटरेंस, प्लस साथ में सेंट्रल उडियों की अपडेट्स आपको कंटिनेशली मिलने वाली हैं, तो चलिए वीडियों को स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले जानेंगी यहां पर हमकी वीडियों में किस-किस टॉपिक को कवर करने वाले हैं, आप आपको preparation कैसे करनी हैं, इन सब चीजों के लिए हमें पहले syllabus, examination के pattern और important कौन सी book आपको पढ़नी है, chapter wise study कैसे करनी है, और notes आपको कैसे प्रिपरिक करना है, और प्यवाइक यानि कि जो previous question paper है, उसको कैसे solve करना और आपको preparation कैसे करनी है, तो इन सब topics को वीडियों में cover किया आपको पुरा दिकेगा अच्छा सब दखेगा, और वीडियों के अच्छे लगी है, तो वीडियों को लाइक और शेर, जरू कीज़ेगा, साथ ही अपने दोस्तों के साथ, और तमाम लोगों के शेर कीज़ेगा, एक बात मैं आपको बता दूँ क्यार, preparation के लिए coaching और institute की क जूरत नहीं है, किसी भी paid course की जूरत नहीं है, जो जो चीज़े मैं आपको बता रहा हूँ, उस चेश को आपको normally follow करने है, ठीक, एक simple pattern बताने वालों, तो सबसे पहले हम जान लेते हैं, यहाँ पे examination के बारे में, ठीक है, all India में जितने भी agricultural universities हैं, उसमें admission के लिए हर साल NTA ICR का exam कराती है, क्यानि कि जो भी state agriculture university है, उसमें 15% sito pay admission, ICR examination qualify करने पे मिलता है, प्लस PG में 25% sito pay admission, ICR exam qualify करने पे मिलता है, बाकी बची 85% city, वो आपके state examination जो भी होते हैं, ठीक है, जो भी combined agriculture test होता है, उसके basis पो होता है, ठीक है, तो यहाँ पर बात करने वाले जो 50% city, ICR की उसके लिए आपको preparation कैसे करनी है, एंटी इस exams को हरसा लेती है, अभी तक 22 session के लिए इसका application form नहीं आया है, ठीक है, तो application form मैं आपको पहली बता दिया था कि 22 का application form अप्रेल के first week में आएगा, तमाम वीडियो आपको YouTube पे मिल रहे हैं, जो कि बिलुकुल fake information दे रहे हैं, आपको exam pattern का क्या क्या scenario है, ठीक है, हम बात करेंगे undergraduate programs के लिए exam pattern, preparation से पहले आपको exam का pattern पता होना चाहिए, कितने question आते हैं, कौन से subject से question आते हैं, कितने mark से question आते हैं, यह सब चीज़े आपको पता होना चाहिए, ठीक है, तो बात करने exam pattern को, तो UG में total 150 question आते हैं, ask के जा chemistry का, और 50 आपको core subjects के, यानि कि math, bio, agriculture, इन तीनों में से कोई एक, आपका core subject होता है, जो कि 12th में होगा, उन में से इन तीनों में से कोई एक आगा है, उसमें भी 50 questions आएंगे, total question बनते हैं, 150, और 150 question आपको होता है, 600 marks के, यानि कि एक question आपका होता है, 4 marks का, इस question will carry 3 to 4 marks for all groups and subject ठीक है, यानि कि हर एक question 4 marks का होता है, total आपके 600 marks होनते हैं, और बहुत important जीज़े जिसको आपको ध्यान में रखने, that is negative marking ठीक है, तो यहाँ पर एक marks आपका negative marking होती है, और wrong attempt एन पर भी कोई आपको marks नहीं मिलते हैं, ठीक है, exam pattern का scenario आपको समझे में आगे होगा, next हम जान के regarding हर एक chapter के regarding यह बताया हुआ है, किस chapter से कितने question आते हैं, बहुत important PDF है, काफी helpful PDF की help से last year काफी बच्चे और exam qualify किया है, ना तो आप हमारे telegram group पे आके ask कर सकते हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पर भी बहुत सारे बच्चे हैं, जिनका आपको review मिल जाएगा, उस PDF को download किज बिल्कुल free है, telegram group के file sections में available है, साथ में आपको class 11, 12 की NCRT की physics, chemistry, biology और mathematics जो भी आपका subjects हो, जो भी आपका group हो, उस subjects group की books आपके पास available होने चाहिए, बिल्कुल class 11 और 12 की पूरी, पूरी NCRT की book ठीक है, और अगर agricultural sections के लिए तो उसके लिए especially book आती, that is नेमरा सुन्दा के जो की competitive book for agriculture, यह सभी इंटरेंस के लिए enough है for agriculture subjects, ठीक है, question paper आपका ICR की जो NCRT की syllabus से उसी के basis पर prepare के जाता है, तो उस चीज को ध्यान में रखिएगा, ठीक है, बहुत important चीज है, books को लेकर काफी लोगों के problems आते हैं, तो आज की उडियो में हम एक एक करके हर एक subject, group की important books क को देखने वाले हैं, कि कौन से books को आपको चूज करना है, कौन से book को prefer करके उसके according आपको study करने, ठीक है, subject आपका group wise हम बताएंगे, हर एक important group के लिए, हर एक important subject के लिए हम एक book बताएंगे, ठीक हलाकि मैंने आपको best book ICR 22 से लेटरिक बहुत important वीडियो बहुत पहले ही मैं के लिए book, ठीक है, आपका ABC में क्या क्या subject आता है, agricultural, biology, chemistry, ठीक है, ये तीन subject होती है, इन तीन subject को आपको cover करना पड़ता है, biology, chemistry, आप लोग हमेशा मैंने आपको पहले से prefer किया, कि आप लोग NCRT के book को prefer किजिए, साथ में NCRT objective book, जो की NCRT exemplar की book आती है, और NCRT MTG publication की NCRT finger prints की book आती है, तो इन दो book को prefer कर सकते हैं, प्लस agriculture के लिए आप लोग N.R.Sunda की नेमरा सुनदा की book को prefer कर सकते हैं, ठीक है, नेमरा सुनदा की सभी book का important link आपको वीडियो के description box में मिल जागा, सेमेज PCM group के लिए भी वही book में आपको बताऊंगा, MTG publication की आपकी NCRT objective book को लेक के दोनों volume को prefer कर सकते हैं, ये best book है, आपको already हमेशा neat हो, या रचे यू मेंस हो, आप सभी हर एक exam के लिए NCRT की book और NTA का examination pattern है, जो question paper का question system है, वो पूरा NCRT best होता है, ठीक है, तो आपके लिए ये बहुत ही helpful हो सकती है, next हम बात करेंगे ICR UG के PCB group के लिए important books के बारे में, यहाँ पर आपको PCB के लिए NEET का online mock test आप देते रहिएगा, ठीक है, क्योंकि ICR question में mock test available नहीं है, तो उसलिए आप लोग नीट के mock test को prefer कर सकते हैं, यहाँ भी आपको class 11, 12 की दोनों volume NCRT की, physics, chemistry और biology की read करने हैं, साथ में MTC publication की जो NCRT की book होती है, objective book, वो नीट के लिए आ पर देख रही है, इनमें कोई भी एक book आप prefer कीजिएगा, यह सारे book बहुत important है, लेकिन मैं सबसे पहले prefer रहूंगा, जो मारा first number का book है, that is यह, आप लोग देख से तो screen पर, यह, नेमरा सुन्दा की book है, ठीक है, इस book को prefer कीजिएगा, काफी अच्छी book है, ICR की examination हो, या फि दोनों book आपको Amazon Flipkart पे मिल जाएंगी, market में अच्छी तरीके से available हैं, गोडियों के description box में भी link हमने mention कर दिया है, आप वहाँ सब इसको buy कर सकते हैं, ठीक है, next हम जान लेते हैं, हमारा जो chapter wise study है, ठीक है, ठीक है, यार preparation करने के लिए सबसे पहले आपको करना है कि हर एक chapter को बताई है, MTC publication की, उस book के थूँ, जितने बी topic, chapter में, जो भी important topic से, उस topic से लेटर, जो भी आपका MCQ है, ठीक है, जो भी objective question है, जो भी multiple choice question है, उसको solve कीजिएगा, ठीक है, NCRT के example जो book है, अरियंत publication की, उसमें आपको assertion region के भी कुछ question मिलेंगे, ठीक है, तो उन सब question को भी follow follow कीजिएगा, उसके बाद हम बता रहे हैं आपको, biology के लिए chapter wise और physics chemistry, सभी के लिए chapter wise PDF हमने, telegram group पे upload कर दी, आप लोग उसको देख सकते हो, उसके बाद आपको क्या करना है, अपनी preparation को एक अच्छी way में focus करना है, ठीक है, आप लोग के पास बहुत ही कम time बचा हुए, limited time इस limited time में, I think हमें लगता है, आपका 3-4 महीने बाद exam होना है, July से अगस्त के बीच में कभी भी आपके ICR UG के exam हो सकते हैं, तो इन 4 महीनों में आप अपनी preparation को अच्छी तरीके से कर सकते हो, अगर आप एक beginner हो, तो आपको NCRT को follow करने शाहिए, साथ में आपको mock test देते रह है, यानि कि अगर आप PCM group से हैं, तो आप J-min's के mock test दीजिए, अगर आप PCV group से हैं, तो NEET के mock test दीजिए, ठीक है, क्योंकि ICR का हमें लगता कोई ऐसा mock test है नहीं, जो कि आपके ICR examination के level का हो, ठीक है, तो काफी low level पे आप यहां पे mock test अवेलबल है, तो इससे अच्छा है क आप लोग जो बड़े exam है, जैसा J-min's का हुआ, NEET का हुआ, उस exams को follow कीजिए, उनकी mock test देते रहेगा, ठीक है, काफी helpful होगा यह आपके लिए, और वेटेज वाई जो syllabus है, उसको भी telegram group से डाउनलोड कर लिजेगा, और एक और चीज हमने बताया पहले कि आपको syllabus जानने क पहले आप उस topics की हर एक जो भी उसमें important चीज है, उसकी एक sort notes को prepare कर लिजेगा, यह separate notes होगा, जो कि आपका examination से 10-15 दिन पहले बहुत ही आप लोग के लिए बहुत जादे helpful होगा, यह चीज हमने practically देखी है, हमने खुद यह चीज किया है, कि जो notes हम prepare करते हैं, अगर उस notes को प्रिपेर करते जाएं, देखें, आप notes प्रिपेर करते जाहिएगा, साथ notes को study मत कीजिए, लेकिन जब examination से एक महिना time आपका बचे, examination से पहले एक महिने आप उस notes को prepare कीजिए, revise कीजिए, जो notes आपने 2-3-4 महिने पहले से बनाना start किया था, ठीक, accepted sort notes आपका बहुत हर एक important subjects के, हर एक important chapter के, हर एक important topics का notes प्रिपेर कीजिएगा, ठीक है, छोटी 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 जो topics हैं, उसको ध्यान में रखिएगा, और अपने important notes बनेगा, उसको revise की जगए exam से पहले, और बहुत सारी चीजिए आपको mock test के तुरू भी मिल जाएंगी, तो mock test के तुरू भी कैसे आपको preparation करनी है, preparation करने के लिए देखो सबसे importance ही होता, that is time management, ठीक है, तो समय का आपका बहुत अच्छे तरीके से use करना है, क्योंकि बहुत कम time बचा हुआ, I think आपके पास 4 महीने का time बचा हुआ, तो इन 4 महीनों में आपको पूरी syllabus कवर करनी है, ऐसा नहीं कि कि तीन सब्जेक्ट सी, तीन सब्जेक्ट के साथ साथ आपको दो classes का book है, ठीक है, यहां पर आपका class 11, class 12, दोनों का syllabus से यानि कि आपके पास एक double load पढ़ जाता है, क्योंकि आप physics, volume 1, volume 2, chemistry, दोनों book, और साथ में, यहां पर mathematics, psychology की दोनों volume में आपको पढ़नी पढ़ेंगे, ठी मैं आपको बता रहा हूँ, कि M2C publication की जो objective book आती, उसकी objective question को solve कीज़े, साथ में हमारे एक जो हमने आपको बताया कि sort notes, ठीक है, हर एक topic का sort notes prepare कीज़े, ठीक, sort notes को prepare करते रही है, जब exam से एक महिने पहले का time बचे, देन आप उस sort notes के थुरू prepare कीज़े, यह काफी अच्छा चीज़ है, आप सभी लोग के लिए अगर आप इसको follow करेंगे, then I will guarantee you कि आपको success ज़रूर मिलेगी, ठीक है, next हम बात करते हैं, topic wise study करनी है, ठीक है, time management, आप एक अच्छे सा time table अपना बनाईए, उसके plan के अपने preparation कीज़े, जो भी important topics है, उसको पहले focus किए, जिस chapters जादे वेटेज, जिस chapters जादे question आते हैं, उस chapter को जादे focus किए, ठीक है, जैसे हम बता दे आपको, वालाजी में कुछ ऐसा chapter है, ठीक है, जहां से question, 10 से 12 question हर साल पूछे जाते हैं, ठीक है, जो बड़े chapter है, जो बड़े unit हैं, उस chapter को follow किज़े, ठीक है, again topic wise आपको study करनी है, अपन question को follow कर सकते हैं, ठीक है, साथ में, देखो यार, ICR का exam उतना tough है, जैसे लोग बोलते हैं, कि need or jee क recording, तो उतना tough नहीं है, लेकिन अगर आप need or jee means का PCB, PCM group के recording, अगर आप mock test देते हैं, तो जरूर आपको यहां पर success मिले हैं, क्योंकि same preparation tips, आप वो चीज को follow कर सकते हैं, same syllabus से, और आप इस basis पर अच्छा marks अच्छीव कर सकते हैं, ठीक है, हलाकि rank अब आपके rank के basis पर counseling होती है, लेकिन rank आपका score card भी आता है, तो score card अगर आपका अच्छा है, जाएर से बात है, आपके rank अच्छी होगी, तो rank अच्छी होगी, तो आपको college में selection पहले होगा, counseling कई round म होते हैं, लेकिन यहाँ पे आप courses कीजेगा कि पहले दूसरे तीसरे round में हैं, आपको कोई ना कोई अच्छा college मिल जाए, ठीक है, तो इसलिए आपको हमेसा एक अच्छे marks को target करके चलना है, कम से काम आपको 450 plus marks का target लेके चलना है, अगर आप अच्छे हैं, तो 500 plus, 550 plus का target ले प्रैक्टिस और revision को भी continuously प्रैक्टिस जो भी चीज़ आप पढ़ रहे हैं, उसका practice करते रहेगा, उसका revision करते रहेगा, short notes जो बता है, उसके तुर revision कीजिए, और अपने study material जो भी हमने बताई है, वो study material जानी कि जो important books बताई है, या फिर आपको कहीं पे कोई notes मिल जा रहा ठीक है, अब टाइम कम है, इसलिए आपको 6 से जादे या फिर 6 से जादे घंटे आपको regular study करनी है, अगर आप इस चीज़ को follow करते हैं, 2-2 घंटे हर एक subjects को, जो main 3 subjects है, हर एक important subjects को 2-2 घंटे अगर आप डेली कर देते हैं, तो आपका एक अच्छा target, जो भी आपका marks का target है वो एक achieve कर पाएंगे, ठीक है, सेम चीज़ है for marking scheme, एक्जाम देने से पहले आपको marking scheme के बारे में पता हो चीज़िए कि हर एक mark objects का अपना अलग-अलग marking scheme होता है, यानि कि आपको negative marking से बचना है, जो question नहीं आ रहे हैं, उसको touch मंद कीज़िए, क्योंकि जो question आते हो, अगर अगर आप उसको touch करते हैं, आपकी वो चीज़े marks आपके minus में चले जाते हैं, तो इसको follow कीज़ेगा, कि candidate को हमेशा advice दे जाता है, कि हमेशा marking scheme negative marking से बचे, ठीक है, negative marking से जतना ज्यादा से हो ज्यादा उसको उतना ज्यादा बचेगा, marking criteria आपको पता होने चीज़िए कि एक हम बता दे आपको कि साथ में healthy is wealth होता है, तो हमेशा है आपको healthy रहना है, I mean mind पे आपको pressure नहीं डालना है कि यार बहुत tough चीज़ है, ऐसा कुछ भी नहीं है, daily अपना 6-7 गंटे revision कीज़े, पढ़ाई कीज़े, और जो भी आपकी problem सारी हो, problems को हमसे स्वेर कीज़े, अपने regular इस चीज़ को follow कीज़ेगा, ऐसा नहीं है कि एक दो दिन follow करें, उसके बाद सब कुछ mind से निकल जाता है, तो जो मैंने बताया कि sort notes, sort notes को daily prepare करते रहेगा, उसको notes को बनाते रहेगा, last में वो आपके काफी helpful हो था, ठीक है, sort notes का need आपको exam से एक महीने पहले, जब इसकी need ह होगी दिन आपको इसका importance पता चल पाएगा, ठीक है, तो उस चीज़ को follow कीज़ेगा, और जो भी आपकी problems आ रही हो, वो problems हमसे comment box में भी share कर सकते है, more important चीज़े की previous question paper, तो NDA के website पर आपको previous question paper मिल जाएगा, लेकिन answer की नहीं मिल दिया, ठीक है, तो हमने आपके लिए answer की भी provide कराई हुए है, यहाँ पर यह step दिया गया, step को follow कीज़ेगा, description box के link को चेकीज़ेगा, वहाँ पर agree updates के इंस्टा मुझो का page का link मिल जागा, जहाँ पर आपको हर एक साल के ICR के original previous question paper with answer की मिल जाएगे, अगर cultural biology, chemistry, physics या फिर कोई भी sections का question paper आपको मिल जाएगा, ठीक ह ICR का all logic subjects का question paper आपको बहुत अच्छे तरह के mention करके with answer की यहाँ पर mention किया गया, तो आप इक पर website, इंस्टा मुझो के agree updates की page को follow करके वहाँ पर आप लोग उसको देख सकते हैं, जिसको भी पशंद है आप उसको PDF को buy करके download कर सकते हैं, ठीक है, PDF आपको email के through मिल जाती है, य and for more information you can visit on ICR exam.net website, जो की ICR की counseling की website है, वहाँ भी आपको बहुत सारी data बगरे मिल जाएंगे, ठीक है, तो आपको हर साल 2,00,000 बच्चे लगबग आपको form apply करते हैं, एक से 1,5,000 बच्चे और उसमें से exam आपके 1 से 40,000, 50,000 बच्चे आपका exam देते हैं, ठीक है, सीट से total 3,000 तो इसके लिए काफी ज्यादा competition है, तो इस चीच को अच्छा सध्यान रखेगा, जो ही चीचे आपने बताईए, उसको follow कीजेगा, और वीडियो न देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपमें YouTube, Instagram, Telegram पे join कर सकते हैं, YouTube पे subscribe किलजेगा, Instagram पे follow किलजेगा, आपने टेलिग्राम पे आपको टेलिग्राम पे भी regular मिलने वाले, जो हमने आपको important subjects का, syllabus का, chapter wise syllabus का, वेटेस बताया है, वो ही आपको आपको मारे टेलिग्राम ग्रूप के PDF में मिल जाएगे, thank you so much for watching YouTube, जो कोई problems हो कि problems को comment box में ask कर लिएगा, thank you so much